बरेचाब भोशपूरी एक्टर पबन सिंग पर आचार सहिता का केस से दर्ज हुआ है पाच अलग-अलग थानों में केस दर्ज हुआ है रोडशो को लेकर मामला दर्ज हुआ है परमीशन से अधिक गाड़ी के इस्तमाल का इनके उपर आरोप है कारकाट इलाके में पबन सिंग ने रोडशो किया था कारकाट से निर्दलिये पबन सिंग चुनावी मैदान में है बिकरम गंच अनमंडल शित्र में केस दर्ज किया गया है तो गाड़ीयों का काफिला जादा था गाड़ीयों की संख्या अधिक थी और इसी को ले करके आचार सहिता के उलगण के मामले को ले करके ये केस पबन सिंग पर दर्ज किया गया है बिकरम गंच अनमंडल शित्र में ये केस दर्ज किया गया है तो कारकाट में उन्होंने रोडशो किया था बता देगी कारकार्ट से निर्दलिये चुनावी मैदान में पवन सिंग है और अब बात करते हैं बिहार की होट लोगसभा सीट पूर्णिया लोगसभा सीट की है बेहार में ये खाफी होट सीट बनी भी है क्योंकि पुर्णिया लोग सबा सीट से निर्दले चुना उलड रहे पपू यादब ने आरजडी देता पर गाली देने का आरोप लगाया है पपू यादब ने कहा है कि उनको अब शब्द बोला गया छोटे साहब को देखना चाहिए वहीं आरजडी की तरब से पपू यादब के समर्थकों पर हमला करने का आरोप लगाया गया है पपू यादब ने आरजडी की आरोप पर सफाई देते वे कहा कि वे लोग CCTV फुटेज निकाल कर देख लें उनके समर्थक सिर्फ नारे बाजी कर रहे थे सन के दिये उनके सब जगह थे तो अब आप सोचिए कितना नेतिक अस्तर गिर गया है यहाँ पर बैट करके जदियों के लिए परचार किये कि जदियों को दे दो दूसरे चरण की वोटिंग को लेकर पुलिस प्रशासन एक्शन मोड में नसरा रही है भागलपूर पुलिस ने कॉंग्रिस समिद्वार अजीत शर्मा की होटल में छाफे मारी की और हर कमरों की तलाशी ली इसकी सूचना मिलते ही बड़ी संख्या में आरजेडी और कॉंग्रिस की कारकरता मौके पर पहुँच गए और जम कर नारे बाशे की तो यह तस्वीर चांग्रिस समिद्वार पुलिस तारी को भागलपूर में मद्दान होना है लोग तो होटल में नहीं ठारे हुए है या कहीं से पैसे का लेंदेन का सवाल हो तो उसको लेकर भी हर एक रूम की तलासी पुलिस के द्वारा ली जा रही है पूरे सहर में जो होटल की छापे मारी की जा रही है और वैबब होटल जो है कौंगेस पत्यासी का उसमें भी तलासी ली गई है लेकिन वहाँ से भी कुछ नहीं मिला होटल निहार होटल राजंट और अभी जो है युभराज होटल में देख सकते हैं कि पुलिस की टीम यहां पर जाप कर रही है और जाप कर रही है लगातार जो होटलों की जाच की जा रही है क्या जाच चल रहा है सर इसमें अभी हाँ चुनाओ को देश्ट्री को जाच किया जा रहा है क्या क्या देखा जा जा रहा है सर इसमें बहारी लोगों को भी चिनित किया जा रहा है तो अब दे सकते की लगतार जो है होटलों में छापे मारी की जा रही है और पुलीस उसे प्रप पर नहीं कर पाएं और कहीं पैसे का खेल ना हो इसको लेकर जो है लगातार पुलिस तर्थपर्ता के साथ सब्सक्राइब की जाच कर रहे हैं वहीं होटल वैबा में ठापे मारी के दौरान जो है कुछ कारीकस्ता जरूर जूटे थे जो नारेवाजी कर रहे थे लेकिन पुल यहां बाहरी भगाव अस्थानिय लाओ हम करपूरी के धर्ति के बेटा है और यहां बाहरी आके और अब खरवरुपया लोग को पैसा देके दार उतारी बाट के यह लोग जी जाता है पांच साल तक भेट नहीं करता है जब दू महिना बसता है तब यह घर घर गोर लागने का काम करते हैं एक बार हो गया दू बार हो गया हम मानने लालू परसादे आदब जी आते ज़सी सब लोग को कहIE थे यहां कर पुरी के धरती के लोग को दिजिये सर यहां के नाम पर पुरा देश के लोग राने दी करता है और बाहरी के हम देते हैं ऐसा लोग कर देते हैं अलोक महता पर लगभख एक दू अर अब आव रूपया का घोटाला चल ले लगव का हनुमान का मैं अभी भी अनुमान हूँ लालू तेज़श्वी का और लालू तेज़श्वी का जो गोटर है हमको जीताने का काम करेंगे आई बहरिया को भगाने का काम करेंगे पूस्ताच हुई है तो देखे लगतार पूस्ताच हो रही है पूस्ताच होनी भी है और ऐसे में दो तीन और नाम सामने हैं जिन से पूस्ताच होनी है अब सर इर्शाद प्रिररंजन से पूस्ताच होगी और इस पूस्ताच में कई एहमराज खुल सकते हैं बैठक में तीन जन सभा को समबोधत करने के बाद बीजेपी के रास्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने पार्टी कार्याले में चुनाओ प्रबंदन समीती के साथ बैठक दी और इस बैठक में दोनों डिप्टी सेम भी मोचूत रहे बैठक में चुनाओ के रनीती पर चर्चा हुई बीजेपी अध्यक्ष ने पार्टी ने दाओं से चुनाओ को लेकर फीलबैक लिया तो वहीं आगे के लिए कई दिशा नड़ेश भी दिये बैठक के बाद जेपी नड़ा दिल्ली के लिए रवाना हो गये 26 सप्राइल को पिये मोदी मुंगेर आ रहे हैं इंटियो में द्वार राचियो रंजन सिंग उर्फ ललोन सिंग के समर्थन में चुनावी सभा करेंगे सबास्तल का जैसा लिया है समबाददाता अरून शर्माने प्रफिल करने के लिए आएंगे वहाई अड़ा पर आएंगे आप देख सकते हैं कि हवाई अड़ा पर उनके लिए जो मंच बन रहा है मंच तो उसके लेकर आप देशक्री अच्छा को लेके जो पुलीस वल है अभी से ही आज से ही तैनात है जो काम में लगे लोग है वो म है है सिरबाद मागेंगे यह देश का चुनाओ तो नहीं है देश का चुनाओ है विकेयास बंद्स को-ठी अर्थ वैवस्था बनाना दुनिया के तिर श्व्यती ऑ्धिक सकत्य बनाना-हे भारत को इसलिए आप मंत्री स्टेर्यन वहादी को पुनह 400 पार्ग के मतों से बना ताकि अभी जो हम भी यहां पर आएं हवायड़ा पर जो तयाई कापी तेज गती से चल आया ताकि 26 को जो है समय पर यह पोईन हो जाए और उस दिन जो है पीम जो है अपने भासन को यहां पर दे सके और जनता से बोट की अपील कर सके और उन्स वहां नियू जटी नुगो बेजेपे के रास्टे मंत्री रितुराज सिन्हा ने इंडिया लाइन्स पर हमला बोलते वे राहूल गांदी से सवाल किया है राहूल गांदी ने अपने भाशन में कहा कि देश का एक्सरे कर देंगे रितुराज सिन्हा ने कहा कि कॉंग्रस का एजिंडा तुस्टी करण ह और सच्चर कमीटी के रिपोर्ट मनमोहन सरकार ने बनवाई थी, इनका असली चहरा यही है 6 अपरील को दिलंगाला की एक रैली में राहू गांदी जी ने आगे कहा कि सर्वेक्षन के बाद जितनी आबादी उतना हक इस नारे को राहू गांदी जी ने साब में रखा आप सबने देखाई होगा यह कॉंग्रेस का मेनिफेस्टो है इस मेनिफेस्टो के पेज नंबर आठ से मैं पढ़ रहा हूँ अल्प संख्यक ससक्तिकरण आवशक है कॉंग्रेस यह सुनेश्चित करेगी कि अल्प संख्यक को सिक्षा में सरकारी नौकरी में और प्येस्टो में उचित आवसर प्रदान हो कॉंग्रेस की यह जो बात है यह अचानक से नहीं आई है इनका यह हमेशा से अजेंटा रहा है तुष्टीकरण का अजेंटा वोर्ट बैंक बनाने का अजेंटा पी-म मनमोहन सिंग ने दिसंबर 2006 में जब 11 वी 5 यर प्लैंग योजना बैठक चल रहे है 11 वी 5 यर प्लैंग की योजना बैठक में पूर प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग जी ने कहा था कि देश की संपत्ती पर, संसाधन पर, सर प्रथम अधिकार, मुसल्मान समाच का, अल्प संख्यक समाच का है केंद्रेगरी राज्यमंतरे नित्यांदराय ने कॉंग्रिस पर हमला बोलती वे का कि कॉंग्रिस पार्टी तुष्टी करण के जंडे पर काम करती है उन्होंने का कि कॉंग्रिस की नसर अब आपकी संपती और समीन जाहदाद पर है और स्पात्री हमेशा तुष्टिकरण और अन्य विभेद को फैला कर समाज को बाटने का प्यास करती है और उसी के सहारे सत्ता में आने की कोशिस करती है इंडी गटवंधन के लोगों की नजर अब सामान लोगों की संपतियों पर भी है और करें कि हम इसका सरवे कड़ाएंगे और उससे जो भाव निकलता है मैं एक उधारन के रूप में कहना चाहता हूँ कि अगर किसी के पास दो घर है किसी का एक गाउं में घर है और एक सहर में घर है तो दो घर बताकर एक घर आपको हरब लेगी या फिर दो घर है और गाउं के ही दो अस्थानों पे है तो उसमें से एक वा हरप लेगी और इसके साथ साथ जो अलाइन जोड़ती है कि इस देश के संसाधनों पर संपतियों पर बहुत संख्यकों का कोई अधिकार नहीं है और अगर है भी तो पहला अधिकार अलब संख्यकों का है या इसमें भी वोट के लिए तुष्टी करन की जलक साथ साथ है दूसरी चरण में वोटिंग प्रतिश्यत अच्छा हो इसके लिए निर्वाचन आयोग ने एक बूत पर हर एक बूत पर तयारी शुरू कर दी है और इस बार हर एक बूत पर मद्दाताओं को लाइन में खड़े रहने की जगहा बैठने की विवस्था की गई है मुखे निर्वाचन पतादिकारी से बाच्छीत की है समपात ताता वीनीता मिश्राने लोक्सवाचन चुनाओं की दूसरी चरण की तहट 26 तारीक को वोटिंग होगी हाला कि अगर फर्स चरण की हम बात करें तो पिछले चुनाओं की मुकाबले 5 प्रतिशत कम मतदान हुआ था दूसरे चरण में मतदान को बढ़ाना है और इसके लिए चुनाओं आयोग लगतार कोशिश करता हुआ नजर भी आ रहा है मुके निर्वाजन पताधिकारी हमारे साथ हैं असर फर्स फेच में प्रतिशत थोड़ी कम हुई थी सेकेंड चरण में प्रतिशत बढ़ाया जाई इसके लिए क्या कुछ तयारी है हम लोग व्यापक चर्चा किया है उसके लिए बहुत सारी मेशर्स पी हम लोग इंप्लिमेंट कर रहा है जैसे हमने सभी पोलिंग स्टेशन का फिजिकल वेरिफिकेशन करा है जिस पोलिंग स्टेशन में मान लिए बूत का बगल में दूसरा कोई रूम है काली रूम है उसमें फरनीचर है हम लोग मतदाता हूं को लाइन में खड़ा होने के बजाए वो लोग बगल वालो रूम में बैटे रहेंगे अधिकार है और आपको अपने अधिकार का प्योग करना है यही वजह है कि जाद से जादा मतदान करें लगतार चुनाव आयों की तरफ से कोशिश भी की जा रही है और इस बार जतने मतदान किंद्र बनाए गए हैं सभी जगह अधिकारी खुद विजिट किये हैं तमाम ज युग सभा के लिए 26 सप्राइल को चुनाव हैं शांतिक पुर्द में चुनाव कराने के लिए स्वार प्रशासन और पुलिस प्रशासन का भी ज़्यादा एक्टिव हैं सभी वानों की तलाशी ली जा रही है हतियार शराब और कैश को लेकर पुलिस तर शेहर के कई चौक चौराहों पर जाज अभियान चला रही है वागे से साधा जानकारी दे रहे हैं संभाद्दाता आजिस रंचन ले रही है दर असल सराब की खेब तो नहीं आ रही है ना इस पैसे को लेकर कहीं कोई खेल चल रहा है इसको लेकर जो है लगातार पुलिस का पर है और हरे गारी की जांच की जा रही है सबी गाड़ियों का डिक्की खोल कर जो है उसका जाच किया जा रहा है मजिस्टेट साथ में है और पुलिस कर्मी के द्वारा हर एक गाड़ी की तलासी ले जा रही है कि कहीं किसी फरकार का कोई अभैर हक्यार हो या सराब हो या कैस का जो लेंदेन होता है चुनाओ के दौरान उसको तो कहीं नहीं ले जाया जा रहा है लगातार पुलिस की टीम जो है जाट में टूटी भी है यो एलेक्शन का भी चल रहा प्रोसेस उसमें तलासी उगरत किया जा रहा है कि कोई अवैद समान नहीं जाए कोई गलत तरीक से कोई कैस उगरत नहीं जाए और उसका मिश्यूज नहीं हो एलेक्शन में साम में चुनाओ पचार थमने के बाद जो है पुलिस और जो टीम है पूरी वो चौकत हो चुकी है और लगातार जोहां एक तर फोटल की जाटी गई है वही अब जो है सणकों पर जो है पुलिस लगातार जो है गाडियों की तलासी ले रही है लोकसबाद चुनाओ को लेकर गुपाल गैज पुलिस मिशन सुरक्षा अभियान चला रही है और इसके तहर पिछले दस तिनों में पुलिस ने दस अवेद हथियारों को जब्त किया है जब्त हथियार में कारबाईन, राइफल, आटोमेटिक पिस्टल समेत कई अत्याधूनिक हथियार शामिल है छैसे ज़्यादा शौतिर अपरादियों को गिरफतार कर जील भीजा गया है हथियार बरामत किये गए है जिसमें से एक कारबाईन रही है कुछ पिस्टल रहा है, आटोमेंटिक और कुछ देशी कट्टा रहा है और चलिए ब्रेक का वक्त हो चला है, चल दो वापस साथे पूरे देश से मन मना लिया है, कि इस पार बीज़िपी और बार बार बीज़िपी ओवर ओल जो परफॉर्मेंस अब बहुत अच्छा रहुल गांदी और रहुल गांदी सल्मानों के ठेकेदार बने फीरते हैं कुछ लोग, उनको इस पार खतम करें रहुल गांदी आगे तो रोजगार पर प्यार में बताओ चलने है, और बोड़ होगा प्यार में बताओ करें